दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं 40 क्रॉस 40 house plan की, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसी मॉडल को डिस्कस करने वाले हैं। ये मॉडल जो मैंने क्रिएट किया है बहुत ही बेहतरीन, और यहाँ पर पार्किंग का जो मैंने स्पेस रखा वो साइड में रखा है। अगर इस बिल्डिंग की बात करें तो आपको बेहतरीन सा फ्रंट एलिवेशन और पूरा डिज़ाइन देखने को मिलेगा। हालांकि इसमें कॉस्ट थोड़ी सी ज़्यादा आएगी क्योंकि जो मैंने फ्रंट एलिवेशन दिया है उसमें पोर्च का डिज़ाइन दिया है, साथ में साइड में भी जगह है उसमें एक पोर्च टाइप का भी डिज़ाइन यहाँ भी आपको देखने को मिलता है। लेकिन इसके नीचे मैंने कार पार्किंग या आप अदर टाइप की कोई भी पार्किंग कर सकते हैं। फ्रंट इसका ये है फ्रंट लुक, और सामने से ऐसा आपको दिखने वाला है। तो ये पूरा एरिया जो है 40 बाई 40 स्क्वायर फीट में बना हुआ है। तो इसी को डिस्कस करेंगे। हमारे एक सब्सक्राइबर थे, वो लगातार कमेंट कर रहे थे कि सर 40 क्रॉस 40 मतलब 1600 स्क्वायर फीट में एक बेहतरीन सा घर जिसमें पोर्च का डिज़ाइन और घर का एलिवेशन, फ्रंट एलिवेशन बेस्ड हो, उसे बताइएगा। तो उन्हीं के कहने पर इस मॉडल को डिज़ाइन किया है। तो अगर आपको ये मॉडल पसंद आ रहा हो तो पहले इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिया करें। आप जब भी लाइक करते हैं तो हमें मोटिवेशन मिलता है नए नए वीडियो क्रिएट करने का। तो आप हमें एक बार लाइक करके मोटिवेट ज़रूर करिएगा और मैं आपको लगातार ऐसे ही वीडियो, ऐसे मॉडल लगातार देता रहूँगा। तो ये पूरा मॉडल है, मैं इसे अगर जूम करके आपको दिखाना चाहूँ तो प्रॉपर तरीके से आप ये पूरा मॉडल देख पा रहे हैं। ये देखिएगा, आप फ्रंट एलिवेशन की बात करें, रेलिंग की बात करें, आपको बेहतरीन मिलता है। तो अब हम आपको ले चलेंगे सबसे पहले इसके ग्राउंड फ्लोर पर। तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर है, जैसा कि आपने देखा ये ये पूरा ग्राउंड फ्लोर है और यहाँ पर मैंने पोर्च डिज़ाइन किया है, इधर भी पोर्च है और यहाँ पर ये पिलर्स अभी केवल आपको दिख रहे हैं। फ्रंट का एरिया ये है, साइड का एरिया ये है, यहाँ से आप पार्किंग करेंगे। तो पोर्च के बाद इसमें मेन डोर एक दिया है, साइड में दो विंडो दिए हैं और इसके बाद इस चारों पिलर्स हैं और उसमें डिजाइनिंग क्रिएट किया। तो मेन डोर से जैसे आप अंदर जाते हैं तो लेफ्ट और राइट साइड दोनों तरफ आपको दो बेडरूम मिल जाते हैं। दोनों के लिए अलग अलग डोर, अलग अलग विंडो, अंदर से भी और बाहर से भी मैंने विंडो दे रखा। अब जैसे आप अंदर जाते हैं तो फिर से आपको एक लेफ्ट हैंड साइड में एक बड़ा सा बेडरूम मिलता है और इसके बाद इस कॉर्नर पर आपको स्टेयर्स मिलती है जिससे आप चढ़ेंगे। उसके जस्ट बगल में लेट एंड बाथ आपको दिया है स्टेयर्स के बगल में। इसके बाद इस रूम में एक अटैच लेट एंड बाथ मैंने और दिया है इस कॉर्नर पर और ये आपका एक बड़ा सा किचन मैंने क्रिएट कर दिया है। तो 40 बाई 40 में जो एरिया कंस्ट्रक्ट है, कंस्ट्रक्शन है, यहाँ से यहाँ तक 40 है, ये लगभग 30 फीट में ये क्रिएट मैंने किया है। ये 30 फीट एक्स्ट्रा है, हाँ, जो कार पार्किंग के लिए मैंने निकाला है। तो इसमें तीन बेडरूम मिल जाते हैं, एक हॉल टाइप का गैलरी मिल जाता है, kitchen, stairs, latrine and bath एक अटैच्ड मिलता है और एक सेपरेट मिलता है, साथ साथ एक बड़ा सा किचन मिलता है। तो ये तो ग्राउंड फ्लोर की बात हो गई। अगर हम बात करें इसके फर्स्ट फ्लोर की, तो ये इसका फर्स्ट फ्लोर है। फर्स्ट फ्लोर पर देखिएगा ज़्यादातर चीज़ें सिमिलर हैं क्योंकि अंदर का जो एरिया है वो पूरा सिमिलर है, वही तीनों बेडरूम है, किचन है, लेट एंड बाथ सेपरेट और अटैच्ड मिल जाती है। साथ साथ इसके बाद जो रेलिंग है, जो ग्रिल मैंने क्रिएट की है वो देखिएगा, इधर लगभग दो फीट बढ़ा दिया है, पोर्च के चारों तरफ ग्रिल क्रिएट कर दिया है जिसमें स्क्वायर और साथ साथ राउंड कलर का ग्रिल इस्तेमाल किया है चारों तरफ। इसी रेलिंग के माध्यम से यहाँ पर भी आ जाती है, जो कि आपका ओपन एरिया है और उसी के नीचे कार पार्किंग हो जाती है। तो ये फर्स्ट फ्लोर का डिज़ाइन है जिसमें कि रेलिंग और ग्रिल इस्तेमाल किया है। अगर हम लास्ट फ्लोर की बात करें तो लास्ट फ्लोर पर भी यही पूरी ग्रिल जो नीचे क्रिएट थी सिमिलर मैंने ऊपर क्रिएट कर दी है। और यहाँ पर टेक्सचर देखो दो टाइप को आपको दिख रहा है छत का टेक्सचर, एक तो टाइल्स टाइप का दिख रहा है और एक ये नॉर्मल दिख रहा है। तो ये अगर हम बात करें 40 बाई 40 में ओवरऑल मॉडल बनकर रेडी हो जाता है। अगर आप इसके कॉस्ट फाइंड आउट करना चाहते हैं कि इसको बनवाने में पैसा कितना लगेगा, तो इसके लिए आप प्ले स्टोर पर जाइएगा, हमारा एप्लीकेशन है small house plan, उसे डाउनलोड करिएगा। वहाँ पर आपको ओवरऑल सारी चीज़ें बता देगा, मटेरियल कितना लगेगा, पैसा कितना लगेगा। और ये मॉडल आपको जैसा भी लगा हो आप हमें लाइक करके कमेंट करके बताएं, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। कोई भी डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर पूछें। Thanks for watching.